नमस्कार जी आज फाइनल रिवीजन लेक्चर दे वीच असी बहुत सारे इंपोर्टन एम सीक्यू साइन्स दे टेकनोलोजी दे लेके हाजर हुए हैं सो मैं सोनिया सचर फिर एक परी फड़ा सब्दा एजुकेशन वर्ड़े मिच स्वागत कर दे हैं ते उमीद कर दे हैं कि तोड़ी सारे आदे त्यारी जड़िया हो चंगी चाल रही होएगी ठीक है चलो फिर अज अपने इंपोर्टन्ट रवीजन कोशन्स स्टार्ट कर दे ह सब तो पहला कोशन है एन अब्जेक्ट ओफ मास 15 किलोग्राम is 15 किलोग्राम is moving with the uniform velocity of 7 meter per second तो नो की देता है मास देता है किना 15 किलोग्राम velocity किनी देती है 7 meter per second ते कड़ना किया what is the kinetic energy kinetic energy किड़ी होंदी है energy due to motion kinetic energy the formula होंदा है half mv square half mass किना है 15 velocity किनी है 17 square ठीक है ते एदा तुसी जुदों करोंगे calculate ते किना आ जाएगा 367.5 ठीक है ते एदा आंसर किदे चाहेगा जाओल देवीच एदा मतलब साड़ा सही जुआप किड़ा होगया 367.5 अगला question a flying jet possesses केंदा जड़ा jet होंदा है वो केंदा जड़ों चलदा है तो उदे जड़ी केड़ी energy होंदी है potential energy, kinetic energy, wind energy both kinetic energy and potential energy जड़ी potential energy होंदी है this is due to position एप position करके होंदी है ठीक है kinetic energy होंदी है due to motion ते wind energy due to wind पर जड़ा flying jet आओ देचे दोनों तरीक के दिया energy होंदी है kinetic energy ते potential energy ठीक है अगला question a body rolling down on a hill has जड़ो कोई चीज कोई से पाड़ी तो नीचे नों आ रही है केंदा ओदों ओदेच केड़ी energy है kinetic energy, potential energy, frictional force both kinetic energy and potential energy तो दुनों अधिया है जड़ो उपर घड़ी है तो potential है जड़ो तुसी नों चाड़ता हो motion चागी ओज़ी केड़ी energy आगी kinetic energy ठीक है तेदा अंसर की होगया D अगला question है an object of mass 6 kg mass देता 6 kg having a potential energy potential energy देती energy हमेशा जाउल या kilo जाउल चाउल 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 दिती होगी तो उदे पहले जाउल बना लेने है और नों 10 दी पावर 3 देनाल multiply करके मतलब 1000 देना find the height of the object h करनी है height ठीक है ते तन वित्ता की है g small g की है acceleration due to gravity ठीक है ओक इना देता 10 meter per second square वैसे यदी value किनी हों दी है 9.8 meter per second square but calculation नो easy करनी आसी यहनो equal to 10 वान लेने है ठीक है उन potential energy दा formula सा नू पता होना चाहीद है kinetic energy दा formula होनदा है half mv square potential energy दा formula होनदा है mgh ते जड़ी चाहीज करनी है ना उननों left side दे लाजाओ h किदे परबर हो गया potential energy divided by m into g उन values पुट कर दो potential energy किनी है 480 divided by mass किनी है 6 ते acceleration due to gravity किनी है 10 एननों करोगे ते तोड़ answer किनी हा गया 8 क्योंकि ऐसा ही unit है ते answer कि आएगा meter एदा मतलब answer की हो गया करदा B अगला question है conversion of sound energy into electrical energy is done by sound energy नों electrical energy चे convert करना है तो केंदा हो किदे किदे चुन दी है solar cell देख्या solar cell की करदा है sun energy नों sun energy और solar energy नों किदे चे convert करदा है electrical energy जीच बिसली पैदा उन्दी यादे तो ताहिए असी solar cell लगाने है कि यादे तो ही बिसली पैदा कर सकी है gramophone जड़ा है ठीक है gramophone एभी किया बिसली ना चलदा है यादा मतलब electrical energy नों किदे चे convert कर रहा है sound energy ठीक है microphone जड़ा है ओ की करदा है sound energy नों किदे चे convert करदा है electrical energy ते loudspeaker तुसी देख्या है अभी बत्ती तो बगार नहीं चलदा ते electrical energy to sound energy ते फेसर ड़ा answer की हो गया चड़ा sound energy नो electrical energy चे convert करे microphone अगला question the conversion of mechanical energy into electrical energy does not occurring कि mechanical energy नों सी electrical energy चे convert कर रहा है पर अना चो किदे चे नहीं है ठीक है dams देखो dams देविच की उन्दा पानी खड़ा हुन्दा ते उत्थे जदो आपा चलाने है dams देविच पानी चड़ देया ते की उन्दा टर्बाइन स्कूम दिया एदा मतलब mechanical energy आगे ठीक है mechanical energy आगे ते dams देखी पैदा उन्दी है बिजली एदा मतलब असी mechanical नो electrical energy चे convert कर रहा generator चो भी आई है generator भी की करदा तड़ा mechanical energy नो electrical energy चे convert कर दा DC generator भी तड़ा ही कर दा मोटर तो सी देख्या की उन्दा है मोटर चड़ी इसी पानी पर देया कराच लगिया हूं देया ना मोटर आसी उचल्दी के दना लाए बिजली ना एदा मतलब electrical energy उन्नों देऊगे supply करोगे तो काम करेगी फेरी तो आड़ा पानी आगे टैंक की देविच पानी फेरी पर दा है दा मतलब electrical energy नो mechanical energy इच convert कर दा है question हो दा सीगा की mechanical energy तो electrical energy इच एनना चारहां चो केड़ा option नहीं है तो answer फिट थड़ा की आगया मोटर बाकी ते सारहां चो हो रहे है तो सिरफ इक मोटर च उल्टा है ठीक है अगे acceleration due to gravity g for object on or near the surface of earth is related to the universal constant g s ठीक है ते universal constant g दे नाल केंदा एदा की relation है ते small g किदे पराबर हुँदा है gm upon r square ठीक है ते एदा सही answer है अगला है gravitational force is maximum at which of the following places gravitational force के अंदा maximum किते हों दिया है equator थे tropic of cancer थे tropic of capricorn थे के poles देवकर सब तो जदा किते हों दिया है poles देवकर ठीक है अगला question आ गया कि the weight of an object on moon is equal to dash of its weight on earth एदा मतलब weight किदे थे moon थे किदे बराबर है weight on earth ठीक है ते किनना होंदा है moon थे उपर जिनना अर्थ थे weight थे वेट थे ना उदा एकी हो जन्दा 1 by 6 एर relation याद रख लो ठीक है तेदा मतलब answer किया गया अगला question उन्हें देते ही है the weight of an object on the earth is 150 newton so weight कि दे थे अर्थ थे किनना है 150 newton ते किनना होदा weight on moon किनना होएगा so weight on moon उन्हें करके आठे है कि दे बराबबर है 1 by 6 into weight of earth कोई भी चीज अर्थ थे उपर जिनना weight होदा उदा 1 6th होएगा उन्दा moon ते 1 by 6 into 150 ठीक है एन्नों calculate कर लोगे ते तोड़ा answer किनना होगया 25 25 newton ठीक है so answer तोड़ा की होगया C अगला question है which one among the following is the covalent compound ते पहले देख़ए नदा formula लिखते है calcium chloride CaCl2 एए एक metal है ते एक non-metal है metal ते non-metal ते वीच हमेशा ही केड़ा bond बंदा है ionic bond यदे उपर charge किन दा plus 2 यदे उपर minus 1 एदा मतलब एदे वीच केड़ा bond है ionic magnesium fluoride एभी एक metal है ते एक non-metal है magnesium divalancy 2 ते एदी वीच एक ते formula बंदगया MgF2 एदी वीच भी एदी वीच भी खेड़ा bond आगया ionic sodium chloride formula NaCl plus minus एभी एक metal ते एक non-metal एदे एच भी केड़ा bond होगया ionic carbon tetraculoride दा formula CCl4 एभी एक non-metal है ते एभी एक non-metal है जदो दो non-metal ते वीच bond बंदगया ओकेड़ा bond बंदगया covalent क्योंकि ओक इदनल बंदगया sharing of electron देना ठीक है एद sharing हो रही है सारे electrons 1-1 electron एदा 4 electron एगे carbon को ते 7 electron है गया एदे को मैं एदा 2, 4, 6 ते 1 एदा 1 एदर 2, 4, 6 एदर एदर भी 2, 4, 6 एदर भी 2, 4, 6 साथ ते 8 एदा भी octet कूरा हो गया carbon भी octet कूरा हो गया देखो अदे गोल भी 8 electron हो गया ते हर एक क्लोरीन दे भी आसी देखांगे तो ओदे भी किनने हैं 8-8 electron पूरे हो गया ते एदे ना लोग अपना octet कम पूरा कार लेंदे हैं मतलब अपने आपनो stable बना लेंदे हैं ठीक है? अगला कुशन है अगला कुशन है maintenance compound which possesses ionic coefficient and coordinate bond हुन देखो यह दोनों ही non metal है अघे खुआंज गरा कोविलेंड यह दोनों non-metal है कोविलेंड यह दोनों non-metal है कोविलेंड ठीक है? अमोनियम कोलराइड दी जदो असी स्ट्रक्चर करांगे ते नाइटोजन दा टॉमिक नंबर हुन्दा साथ दो पांज इलेक्टोनिक कन्फिगेशन एदा मतलब इन्हों तेने लेक्टोन चाहिए दिया है ते एदे यसी तेने लेक्टोन अद्दा लिख लन्या एक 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 ए आएट आक्टेट पूरा है 2, 4, 6, 8, ठीक है एए बन गया हमोनियाँ उन्हेंमोनियम कोलराइड टे भी चपकी एड़ कर रहें एक टे एच प्लस है मतलब है कि एदे को कोई एलेक्ट्रोन नीए दा मतलब एद दो एलेक्ट्रॉन नाइटोजन को लो लांगे की बना देगा थे coordinate bond, ठीक है, ते या positive charge असी एत्तों हटा के, एत्तों हटा के एदे उपर लिख लाँगे, plus Cl minus, तो हुन देखो, ammonium कल राइट दे विच सादे कोल covalent bond भी present है, ते आइनिक bond भी present है, एदे कोई आइनिक bond हो गया, दो charge आगे, एवला केडा bond हो गया, coordinate bond, एवले covalent bond तिन, तिन देखे covalent bond है, एक काईनिक bond है, एदे ते देखे, ते एक ही coordinate bond है, ठीक है, एदा आंसर हो गया, उत्वादा फिर सही आंसर के हो गया, ammonium कल राइट, अगला कुश्च्च्च्च्च्च्च् तीन थे, तीन बनाते हर करबंदी विलन चीछ चार उन दिया है, पूरी कर लिए, ठीक है, उन लगा दो, एक तरफ सी एल लगा दो, बाकी सारे हाइट उजन लगा, ठीक है, उन्होंने कोश्चन पूचा है, कोविलन बॉंट सारे ही bond है जोंट की है, कोविलन बॉंट थे, ते सही answer की होगा, 10, ठीक है, अगला question, the atomic number of an element is 8, केंदा कोई भी element है, उदा atomic number किनना 8, तो दी configuration की होगे, 2, 6, ठीक है, how many electrons will it gain to form compound with sodium, केंदा किनने electron ले, मतलब ऐदी मैं करनी है, valency, तो valency करदना दा formula कि उदा 8 minus number of valence electrons, 2, एदा मतलब है किनने electron ले, 2 electron ले, तांकि है, sodium denal compound बना ले, तो एदा answer फिर किया गया, B, एदी valency करदनी है, valency करदना दा ऐदा formula होंदा, 8 minus number of valence electrons, अगला question, the chemical reactions in which heat release is called, जिज़े चे heat release होंदी है, और अनु असी कैनने है, exothermic reaction, endothermic reaction चे की होंदा है, heat absorb होंदी है, heat is absorbed, ठीक है, combination reactions ते वीच की होंदा है, दो elements मिलके, एक compound बना दे है, ते decompositions के उन्दास तो उल्टा, एक compound नो जदो होंदा हीट कर दे है, तो यह दो यह दो तो elements यह compound से भी श्टोट जादा है, ठीक है, तो यह दा सही answer D, अगला है browning of paper in old books, is called by, तो यह देख्या होएगा, जदो किताबा से पुरानी हो जादी है न, ठीक है, तो पीलियां पह जादी है, क्यों पह जादी है, जदो तो अपन नमिया नमिया ले अन्याओ, बिलकुल white होंदी है, क्योंकि उन्हों paper नो की किता होंदा है, bleach किता होंदा है, ठीक है, जिददा ही ओए एक्सपोस, जिदो उन जिदनी वर्यासी किताब खुलांगे, ओ एर्धे एक्सपोजर चाहेगी, ठीक है, आक्सीडेशन होंदे होंदे, उन्होंदे कलर किया है, फीला पेंदा जादा है, एदा मतलब oxidation of cellulose हो जादी है cellulose किदज present होंदा है? वुट्ज ठीक है? ति एदा answer की हो आगया oxidation of cellulose bleaching reaction of chlorine is due to which reaction? कि एदा bleaching reaction जड़ावया chlorine दा किदे करके होंदा है ना जो bleaching reaction जगी है bleaching reaction वस्ते chlorine दे सब तो जड़ी जरूरी condition की है moisture ठीक है? एदा मैं equation लिख देनी है एदा मतलब water दी presence जड़ी bleaching action होएगा plus chlorine जदो एद रियक्ट करदे है तो है की बनादे है? HCl ते HCl hydrochloric acid ते hypochlorous acid है जड़ा HCl बन्दा है ना एफिट तो तूट जानदा है HCl plus nascent oxygen create करदे है अरड़ी nascent oxygen है ना A कर दिया है जो वी colored matter colored matter असी ले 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 colored object ले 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 ओधी oxidation होएगी and nascent oxygen और रेक्ट करके उन्हों की कारदन दिया है colorless एदा मतलब bleaching action की दे करके है? oxidation दे करके ठीक है? so answer फिर की आगया A अगला कोशन है what happens in the rusting of iron rusting of iron दे वीच की होंदा है? iron दी oxidation होंदी है ठीक है? वो air देनल रेक्ट करदा है in the presence of water to form rust ठीक है? ते की बना देन दा rust एदा मतलब की होएगी oxidation अगला कोशन the process by which milk is converted into curd milk नो curd दे वीच जदो convert कर दे है ते एवला reaction की ड़ाव है? एस reaction वसी की कहने हो? fermentation ठीक है? so this reaction is called fermentation reaction pasteurization की उन्दी है? sterilization of milk sterilization of milk ताक ये नों खराब हों तो बचाया जा सके vernalization की उन्दी है? एह गव है artificial exposure of plants ठीक है? to low temperature to stimulate flowering to stimulate flowering ठीक है? कि अपा plants चड़े है उनना दूं असी artificial exposure दिने है low temperature दा ताकि full चड़े है उनना दे वीच जल्दी लाग सको rating जड़ा process है ओ की है action of microorganism and moisture on plants ठीक है? पोद्धियां दे उपर microorganism दे moisture दा action ठीक है? उननों जड़ा process डील करदा है उननों सी की कहने है rating अगला question है among the following which one is oxidation reaction? देखो है पहला reaction जड़ा है यह की है एक base यह की है acid यह की बन गया salt plus water जड़ो भी acid base देना react करदा है ते salt दे water बना दा है उस reaction उसी कहने है neutralization reaction ठीक है? यह हुन calcium oxide water देना react करके calcium hydroxide बना रहा है मतलब दो compound react करके एक बना रहा है ते यह reaction केड़ा हो गया combination एदे भी ची की है उन magnesium oxygen देना react कर रहा है ते magnesium oxide बना रहा है यह reaction हो गया तोड़ा oxidation ते यह बना reaction एदे ची की हो रहा है देखो sodium जड़ावाया तो sodium chloride बन रहा है आपस ची oil exchange हो रहा है ठीक है? यह उसी कहने है double displacement reaction double displacement ठीक है? ते फिर तोड़ा कोशन दे की बूचया oxidation आंसर तोड़ा की आगया C अगला कोशन locomotory organ और starfish starfish देखिए ठीक है? starfish 30 एद्दा दियन दिया है ठीक है? ते starfish दे locomotory organ की हो रहा है? उन्हान वसी की कहने है tube feed ठीक है? air bladder in fish actives fish दे भीच के अंदर ड़ा air bladder present होंदा है ओ किस तरीके देनाल काम करदा है? ओ काम करदा है hydrostatic organ मतलब to regulate hydrostatic body temperature ठीक है? ओन्हों maintain रखता है the newly hatched tadpole breeds through its जड़ा tadpole है ओ किदा है? frog दा जड़ा है larva develop हो के tadpole बनानादा है ते केंदा newly hatched tadpole जड़ा है ओ साग इतना लंदा है lungs नल external gills नल internal gills नल यह all of these ते newly hatched tadpole जड़ा है ओ किदाना ब्रीथ करदा है external gills देनाल ठीक है? अगला है with which one of the following jacobson organ is related to जड़ा है jacobson organ किदेना रिलेटेड है smelling देनाल ठीक है? तो यह smelling यह दा answer आएगा poisonous fangs of a snake are modified form of तो जड़ी देखिया snake देखिया poisonous fangs उन देखिया जड़ा लो मतलब poison inject करदा बॉड़ी चे ओ की उन देखिया है ओ देखिया है maxillary teeth ठीक है? ओ देखिया है maxillary teeth पुन अगला कुशन है columbolivia is the scientific name है पता है किदा scientific name है pigeon दा अगला कुशन है uric acid is the chief nitrogenous waste in यह उन तो नूँ पता होना चीदे frog दे वीच nitrogenous waste ड़ीया हो क्यों देखिया uria birds दे वीच हुन दा है uric acid fishes की हुन दा ammonia ठीक है mankind मतलब mammals दे वीच भी की हुन दा है uria तो uric acid होने कुछ है कि दे चंदा है birds दे वीच ठीक है सही answer की हो गया फिर अधा birds अगला question approximate lifespan of parrot parrot दी केंदे उमर किनी हुन दी है 20 साल ठीक है 20 साल हुन दी है एक parrot दी उमर mammals which provide eggs egg-laying mammals एना चु केड़ी है duckbill platypus bat, crow, ostrich duckbill platypus which is the largest mammal एना चु सब तो वड़ा mammal केड़ा हुन दा है बड़ा important question है बड़ी बड़ी आंदा है whale ठीक है so whale is the largest mammal हुन एथे सी 200 बंताली question कर चुके है हुन तब ते प्लीज है सारे ही question जिनने भी ऐसी कराए है सारे बड़े important है ते सारे ही revise कर लियो ठीक है तांकी paper तुसी clear कर सको तो अड़ी ये कामयाभी हुन दी है तो जिस अड़ी कामयाभी है ठीक है ते आसी चानने है कि बड़ तो बच्चे रड़े आओ उस लेक्टोन उदेली बहुत जुरूरी है कि साड़े चैनल ते तो आनों जिननी भी त्यारी कराईगी अपने आप police exam दी उस सारे questions नो go through करो चंगे तरिके नों सारे वीडियो देखो ते एदा फैदाउट हो best of luck thank you very much